कि अब जल्द ये मांग पूरी हो जाएगी। PENSION धारकों के संगठन EPS 95 राष्ट्रीय आंदोलन समिति ने हाल ही में एक बयान में बताया था कि केंद्र सरकार ने अधिक PENSION की मांग पर विचार करने का भरोसा दिया है। इस मामले को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी गंभीर हैं। श्रम एवं रोजगार मंत्री मांडविया ने उनके प्रतिनिधियों से मुलाकात के दौरान भरोसा दिया कि सरकार उनकी मांग को पूरा करने के लिए जरूरी कदम उठाएगी।
जी हाँ, PENSION धारकों, आप सभी ने बिल्कुल ही सही सुना। आपकी PENSION से जुड़ी अभी अभी 10 मिनट पहले की बड़ी खबर, PENSION धारकों का इंतजार हुआ खत्म, PENSIONERS की हुई बल्ले बल्ले। मोदी सरकार ने PENSION धारकों को दिया फाइनली बहुत बड़ा तोहफा। EPS 95 PENSION धारक है उनको भी शानदार अपडेट उनके लिए भी बताई जा रही है। साथ ही जो एनपीएस के PENSION धारक थे उनके लिए सरकार ने यूपीएस PENSION की घोषणा के बाद इसे लागू भी कर दिया गया है। तो इसका लाभ आपको कैसे और किन कर्मचारी पेंशनर्स को मिलेगा, साथ ही बात करेंगे EPS PENSION को लेकर सुप्रीम कोर्ट से भी बहुत बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिली है। साथ ही EPFO ने आपकी PENSION को लेकर क्या नया सर्कुलर जारी किया है और साथ में जो केंद्रीय PENSION धारक है जो कि एनपीएस के PENSION धारक उनको यूपीएस में लाया जाएगा तो उसमें कैसे उनको लाभ मिलेगा उसका यानी कि गणना के बारे में बात करेंगे आज के इस वीडियो में। साथ ही EPS 95 PENSION धारक है उनके लिए भी EPFO के द्वारा और केंद्र की सरकार के द्वारा जो PENSION धारकों को आश्वासन मिला था उसके बाद एक बार फिर से यहाँ पर रात भरी आपके लिए अपडेट आ चुकी है। तो सारी जानकारी यानी कि आपको इस वीडियो में विस्तार से मिलेगी कि आखिर क्या बहुत बड़ा फैसला हुआ है। तो यहाँ पर मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो ताज़ा जानकारी है उनको जानेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इसी चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दे ताकि आपको आने वाली इस प्रकार की PENSION से जुड़ी ताज़ा जानकारी भी मिलती रहे और आप हमसे जुड़े रहे। तो चलिए जानते हैं विस्तार से जानकारी को। तो यहाँ पर EPS 95 PENSION धारक के उनकी PENSION से जुड़ी है जो टेंशन है PENSION की बढ़ोतरी वो जल्द अब खत्म होने वाली है। यहाँ पर बात करें PENSION की टेंशन कैसे होगी खत्म, यहाँ पर PENSION धारकों को सात हज़ार पाँच सौ रुपये, आठ हज़ार पाँच सौ रुपये या फिर नौ हज़ार रुपये की PENSION कब मिलेगी और या क्या PENSION लागू की जाएगी या फिर नहीं। और श्रम मंत्रालय से भी PENSION जुड़ी बहुत बड़ी खबर बताई जा रही है कि श्रम मंत्री के द्वारा जो PENSION धारकों को आश्वासन दिया था PENSION की बढ़ोतरी को लेकर उसके बारे में ताज़ा जानकारी आ रही कि जो PENSION धारकों की मांग को जल्द पूरा किया जाएगा। तो यहाँ पर अगस्त माह की PENSION भी आपके लिए जल्द जारी होने वाली है। तो अगस्त माह की PENSION से जुड़ी जानकारी को जानेंगे। तो यहाँ पर PENSION की टेंशन आपकी कैसे खत्म होगी, तो चलिए विस्तार से अब इस अपडेट को जानते हैं कि आखिर कैसे मिलेगा आपको लाभ। तो यहाँ पर देखा जाए तो PENSION से जुड़ी इस तरह की जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार EPS PENSION धारकों के लिए मिली है कि फाइनली तारीख जारी वित्त मंत्रालय से मिली PENSION धारकों को स्वीकृति PENSION की बढ़ोतरी को लेकर। लेकिन ये PENSION की बढ़ोतरी कौन सी होने वाली है PENSION, उसके बारे में विस्तार से उनकी सच्चाई क्या है इस PENSION की, तो यानी कि जो स्वीकृति मिली है वो PENSION कौन सी होगी। तो पीएम मोदी ने बैठक में क्या बहुत बड़ा फैसला किया है जिसके अनुसार PENSION धारकों को PENSION में बढ़ोतरी मिलेगी। तो यहाँ पर जो स्वीकृति दी गई है PENSION जो कि एनपीएस, EPS और ओपीएस यानी कि केंद्रीय कर्मचारियों के ये तमाम मुद्दे बने थे, उनमें से अगर बात करें तो एनपीएस की जगह अब जो PENSION धारकों को मिलती थी उस जगह अब यूपीएस PENSION लागू की गई, उसके बारे में यानी कि बताया गया जानकारी फिलहाल वित्त मंत्रालय से। तो यहाँ पर बात करें तो EPS PENSION की बढ़ोतरी को लेकर फिलहाल चर्चाएँ तेज हो चुकी हैं।
और जो आश्वासन PENSION धारकों को दिया था उसके अनुसार PENSION धारकों ने मांग की है कि मिनिमम PENSION की राशि को सरकार अब जल्द से जल्द एक हज़ार रुपये की जगह सात हज़ार पाँच सौ रुपये के साथ में लिए और मेडिकल लाभ higher pension के इस यानी कि लाभों को सरकार जल्द से जल्द PENSION धारकों को दे। तो यहाँ पर मोदी सरकार की बैठक भी हुई थी, उसमें यूपीएस PENSION को लेकर ऐलान हुआ है। फिलहाल EPS PENSION की चर्चाएँ अब तेज हो चुकी हैं, तो सरकार जल्द एक्शन इस PENSION के मुद्दे को लेकर भी ले सकती है। यह भी केंद्रीय कर्मचारी की एक दशक से मांग बनी हुई है कि सरकार मिनिमम PENSION की राशि में इजाफा करे, तो यहाँ पर PENSION धारक उनको बहुत बड़ी जल्द सौगात भी मिल सकती है। जो एक हज़ार रुपये की राशि मिलती है उसे बढ़ा करके अब जल्दी साढ़े सात हज़ार रुपये किया जा सकता है। तो यहाँ पर सात हज़ार पाँच सौ प्लस डी की PENSION को लेकर मांगे तेज हो चुकी हैं। फाइनली तारीख आपके लिए क्या जारी है, तो फिलहाल फाइनली तारीख कोई आधिकारिक रूप से जारी नहीं हुई। जो यूपीएस PENSION है उसको लागू करने को लेकर तारीख जारी हो चुकी है कि अप्रैल दो हज़ार यानी कि पच्चीस से आपकी लागू की जाएगी। तो आज से यानी कि पूरे देश में यूपीएस PENSION लागू हो चुकी है, लेकिन फिलहाल EPS PENSION की बढ़ोतरी को लेकर ऐसी कोई घोषणा अभी तक जारी नहीं हुई है कि आप सभी को EPS PENSION है अब सात हज़ार पाँच सौ रुपये की मिलेगी, साथ में आपको डीए मिलेगा या फिर आपको higher pension मिलेगी। तो सरकार इसको लेकर अब चर्चा भी कर रही है और कर्मचारी संगठनों को जो आश्वासन मिला है उसके बाद सरकार भी PENSION के मुद्दे को लेकर बेहतर प्लान बनाने को लेकर काम भी कर रही है। तो यहाँ पर जो PENSION धारक है EPS के, उनको भी जल्द बहुत बड़ी राहत देखने को मिलेगी। वित्त मंत्रालय से जो PENSION धारक है उनको शानदार जल्द तोहफा दिया जा सकता है। बात करते हैं कि यूपीएस PENSION यानी कि एक एक PENSION योजना इसे अपनाने के पर कर्मचारियों को उनके रिटायरमेंट के बाद कितनी PENSION, एक निश्चित PENSION की राशि मिलेगी सुनिश्चित। तो यहाँ पर आपके लिए ये PENSION है जो क्या फायदेमंद होने वाली है, तो यानी कि आपके लिए बहुत अच्छा है, यानी कि सरकार ने बेहतर विकल्प पेश किया है जिसके माध्यम से आप एनपीएस से यूपीएस में भी यानी कि शिफ्ट हो सकते हैं। सरकार ने यानी कि कल किया था इस यूपीएस का ऐलान। 24 अगस्त को केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों के लिए यानी कि यूपीएस PENSION लागू कर दिया, इसका ऐलान भी कर दिया है। तो कर्मचारियों को यानी कि पहले से चल रही एनपीएस योजना जिससे कि अब यूपीएस किसी में से आप चुन सकते हैं, यानी कि एनपीएस से यूपीएस भी चुन सकते हैं। तो यूपीएस में सरकार का योगदान यानी कि अठारह पॉइंट पाँच प्रतिशत होगा। ये योजना जो कि एक अप्रैल दो हज़ार पच्चीस से यानी कि लागू होगी। यूपीएस यानी कि एकीकृत PENSION योजना है जिससे कि अपनाने पर रिटायरमेंट के बाद आपको एक निश्चित PENSION की राशि दी जाएगी, जो कि कर्मचारियों को 2004 से पहले रिटायर्ड हुए उनको ओपीएस मिलती थी, वैसे ही आपको यहाँ पर भी लाभ मिलेगा। तो यहाँ पर बात करें जो एनपीएस के दायरे में आते थे उनको यूपीएस के यानी कि फायदे भी अब मिलेंगे। तो वित्त सचिव डॉक्टर टीवी सोमनाथ ने कहा कि जो 2004 से पहले और तक यानी की बात करें जो रिटायर्ड हुए हैं और इकतीस मार्च 2025 तक सेवानिवृत्त होंगे तो वे यूपीएस के पाँच बिंदुओं का फायदा ले सकेंगे, उन्हें भी एरियर मिलेगा। यानी कि आपको यूपीएस PENSION के साथ में एरियर भी मिलेगा। तो इसका मतलब है कि रिटायर्ड हो चुके कर्मचारी अगर चाहेंगे तो उन्हें एनपीएस से यानी कि यूपीएस में शिफ्ट हो जाएँगे और रिटायरमेंट के पहले बारह महीनों के औसत मूल वेतन का पचास फीसदी PENSION पाने का यानी कि आपको हक होगा। साठ फीसदी पारिवारिक PENSION है वो भी निश्चित आपको PENSION मिलेगी, उसका हकदार होगा परिवार PENSION से उसका, और उनके पास एनपीएस और यूपीएस में से किसी भी चुनने का एक विकल्प होगा। चाहे तो आप अपना हिसाब से यूपीएस चुन सकते हैं या फिर आप एनपीएस चुन सकते हैं। तो यहाँ पर ये दो सरकार ने आपके लिए विकल्प है। तो यहाँ पर PENSION धारक यही चाहते हैं कि उन्हें ओपीएस जैसा फायदा मिले, तो यानी कि यूपीएस के अंदर आपको ओपीएस जैसा ही फायदा मिलेगा। तो इन पाँच खास बातों की वजह से यूपीएस की यानी कि तारीफ भी हो रही है यूनिफाइड PENSION स्कीम की। तो कब इसे लागू किया जाएगा और कितनी आपको इसमें PENSION मिलेगी और एरियर का लाभ किन PENSION धारकों को मिलेगा? तो वित्त सचिव डॉक्टर टीवी सोमनाथ ने कहा कि जो कर्मचारी 2004 से अब तक और आगे 31 मार्च 2025 तक रिटायर्ड होंगे तो वे यूपीएस का फायदा ले सकेंगे।
उन्हें एरियर भी मिलेगा। जो राशि उन्हें मिल चुकी है उनसे नई गणना के मुताबिक रकम एडजस्टमेंट होगी और सरकार ने एरियर के लिए 800 करोड़ रुपए भी रखे हैं। केंद्र सरकार का PENSION में योगदान भी बढ़ेगा, तो इसे अतिरिक्त भार को वहन करने के वार्षिक आधार पर सरकार छह हजार दो सौ पचास रुपये खर्च यानी कि करेगी। ये पैसे सरकार के द्वारा खर्च किया जाएंगे। तो यहाँ पर ऐसे एरियर की आपकी गणना होगी। तो वित्त सचिव डॉक्टर टी वी सोमनाथ ने कहा है कि 2004 से पहले तक यानी कि बीस साल का वक्त जो गुजर चुका है, तो इसी दौरान एनपीएस के तहत रिटायर्ड होने वाले कर्मचारियों की संख्या बहुत ही ज़्यादा नहीं है। तो इनका पूरा रिकॉर्ड सरकार के पास है, वो कब सेवा में आए थे, कब वो रिटायर्ड हुए थे, तब उनको रकम मिलती है। तो ये सारी जानकारी सरकार के पास है कि इन जानकारी के आधार पर एरियर की गणना भी होगी। तो क्या है नई यानी कि जो PENSION स्कीम जिसमें कि आपको क्या-क्या लाभ मिलेंगे साथ में, तो यह आपके लिए कैसे साबित होगी। तो यहाँ पर ब्याज सहित मिलेगी आपको राशि। तो यूपीएस में अगर आप किसी PENSION धारक का एरियर बनेगा तो उस पर सरकार ब्याज का भी भुगतान करेगी। अगर वे यूपीएससी यानी कि यूनिफाइड PENSION चुनते हैं तो उन्हें गणना भी मुताबिक यानी कि उसकी गणना है उसके मुताबिक ब्याज जोड़कर जितना एरियर बनेगा वो भी उन्हें दिया जाएगा। डॉक्टर सोमनाथ के अनुसार अगर पहले सेवानिवृत्त हो चुके कर्मचारी यूपीएस अपनाते हैं तो अगर वो नए सिरे से गणना के बाद उनका कोई एरियर बनता है तो भी उस एरियर का पीएफ की दरों के हिसाब से ब्याज मिलेगा। तो अब पीएफ की दर है उसके हिसाब से देखा जाए तो सात पॉइंट एक फीसदी आपको सालाना मिलती है। तो यानी कि सरकार ने यूनिफाइड PENSION स्कीम को मंजूरी दे दी है, उसके बाद अब आपको यूनिफाइड PENSION स्कीम मिलेगी। तो यह आपके लिए बहुत बड़ा यानी कि अपडेट होने वाला है, जिसका काफी लंबे समय से कर्मचारियों को इंतजार था कि सरकार ओपीएस पर से बहाल करेगी, लेकिन सरकार ने ओपीएस की जगह यूपीएस PENSION यानी कि लागू किया है, जिसके मुताबिक आपको बेहतर लाभ भी मिलेगा, जिसमें कि आपको पचास फीसदी PENSION भी मिलेगी, उसके परिवार के यानी कि साठ परसेंट PENSION मिलने का भी हकदार माना जाएगा। तो इसे यानी कि लागू कब किया जाएगा, तो लागू इसे किया जाएगा एक अप्रैल दो हज़ार पच्चीस से। तो यहाँ पर आप सभी की जो ओपीएस की बहाली की जो डिमांड थी वो अब खत्म हो चुकी है। अब आपको ओपीएस का फायदा यानी कि यूपीएस में मिलेगा। तो यहाँ पर EPS PENSION को लेकर अब डिमांड बनी हुई कि सरकार EPS PENSION में बढ़ोतरी करे, तो यहाँ पर जल्द आपको EPS PENSION की राशि में भी इजाफा देखने को मिलेगा और PENSION धारकों को जल्द राहत प्रदान की जाएगी। तो इस तरह की आज दिन भर की आपकी PENSION से जुड़ी ताज़ा जानकारी होने वाली है। इस तरह की और नई ताज़ा अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दे ताकि नई ताज़ा जानकारी भी।